Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ Taekook फैनफिक्शन। तो चलिए इस कहानी को शुरू करती हूँ। ये जो आप लोग देख रहे हो, यहाँ पर Taehyung की शादी की तैयारियाँ हो रहे हैं। पूरे घर बिल्कुल दुल्हन की तरह सजा हुआ है। सब लोग आना शुरू कर दिया है। Taehyung की शादी की खुशी में सब लोग डांस कर रहे हैं, लेकिन Taehyung ही है जो गहरी सोच में है। उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। आखिर Taehyung क्यों खुश नहीं है, चलिए जानते हैं। क्योंकि Taehyung को शादी नहीं करना था। उसके ग्रैंडफादर, उसकी ग्रैंड मदर और उसके अम्मा पापा उसको शादी के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रेशर कर रहे थे। Taehyung अभी शादी करने के बारे में सोच नहीं रहा था, लेकिन Taehyung के पेरेंट्स कहते हैं तुम थर्टी इयर्स के हो चुके हो, तुम्हें अभी शादी कर लेना चाहिए। अगर इस उम्र में शादी नहीं करोगे तो कब करोगे, और भी बूढ़े हो जाने के बाद क्या? Taehyung कहते हैं नहीं, मुझे अभी शादी नहीं करना है। लेकिन उसको उसकी ग्रैंडफादर मारने की धमकी देकर उसको शादी के लिए मना लेते हैं। Taehyung की शादी किसके साथ होने वाले हैं आप नहीं जानना चाहते हो क्या? आखिर Taehyung की शादी किसी और के साथ नहीं, आपके साथ यानी वैन के साथ तय हुआ है। Taehyung की ग्रैंडफादर को वैन बहुत पसंद है। Taehyung की ग्रैंडफादर कहते हैं वैन जैसा पीटी गर्ल तुम्हें दुनिया में कहीं और नहीं मिलेगा। Taehyung, तुम्हें वैन से ही शादी करना होगा और बहुत जल्द हमें पोते पोतियों की फेस दिखाने होंगे। हम उन लोगों को गोद में लेकर खेलना चाहते हैं। आखिर तुम हमारा सपना कब पूरा करने वाले हो? Taehyung कहते हैं क्या? तो फिर ग्रैंडफादर कहते हैं हाँ, तुम्हारी शादी देखने के लिए हम लोग कब से तरस गए हैं। जल्दी से शादी कर लो और उसके बाद तुम्हारे अम्मा पापा को ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर बना दो। देखना वो लोग बहुत खुश हो जाएगा। हम लोगों ने तो हमारे ग्रैंड चिल्ड्रन को देख लिया है, अब मेरी बेटे और बहू की बारी है। Taehyung कहते हैं लेकिन आप लोग मुझे इतना प्रेशर क्यों दे रहे हो, मुझे अभी शादी नहीं करना है, आप लोग समझते नहीं हो क्या? मुझे और थोड़ा सा टाइम चाहिए। लेकिन वो लोग Taehyung को कहते हैं नहीं, अभी करना होगा और मैंने वैन की डैड को वादा कर दिया है, तुम्हारी शादी दो दिन बाद ही होगा। Taehyung कहते हैं क्या दो दिन बाद? तो दो दिन बाद Taehyung की शादी अब होने वाला है। आज वो दिन है जब Taehyung और वैन की शादी होगा। लेकिन Taehyung शादी के लिए बिल्कुल भी खुश नहीं था। लेकिन यहाँ पर वैन बहुत ही एक्साइटेड फील कर रहा था। वो Taehyung को बहुत पसंद करता है। Taehyung जैसा हैंडसम लड़का उसके हस्बैंड बनने वाले हैं। इसी बारे में सोचकर वैन को बहुत खुशी हो रहा था। वैन अपनी सारे फ्रेंड्स को कॉल करके बोल रहे थे मेरे हस्बैंड जैसा हैंडसम किसी के हस्बैंड नहीं है, तुम लोग को जलन नहीं हो रहा है क्या? वैन के बाकी फ्रेंड्स कहते हैं हमें बहुत ही जलन हो रहा है, लेकिन क्या करें, त्यांग किसी एक की ही हो सकते हैं, वो अब तुम्हारा होने वाला है। Owen, you are so lucky girl, काश हम तुम्हारी जगह पर होते। ओएन मुस्कुरा के कहते हैं, वो तो नहीं हो सकते हैं क्योंकि मैंने त्यांग की दादाजी को पटा लिया है। अब उनकी वजह से मेरी शादी त्यांग के साथ होने वाला है। अब तो मेरी शादी त्यांग के साथ कोई नहीं रोक सकते हैं। मैं अब त्यांग की दुल्हन बनने वाली हूँ। त्यांग की दुल्हन बनकर मैं ऐश करूँगा। यही सब सोचकर बहुत ही खुश हो रहा था, लेकिन यहाँ पर त्यांग वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। त्यांग तो ओएन को देखने के बारे में सोच भी नहीं रहा है। उसने तो ओएन को देखा भी नहीं। शादी के लिए हाँ कहना पड़ा मजबूरी में। अब वो सबको आते हुए देखकर घबरा जाते हैं। उसको समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। आखिर सब लोग इस तरह से क्यों आ रहे हैं जैसे कि कोई मर गया हो। त्यांग को ऐसा ही लग रहा था। युंगी कॉलेज की इंग्लिश टीचर है और त्यांग की बहुत अच्छे दोस्त है। युंगी आकर त्यांग को कहते हैं, त्यांग क्या हुआ, तुम बहुत ही गहरी सोच में लग रहे हो। त्यांग कहते हैं, मुझे ऐसा क्यों महसूस हो रहा है जैसे मैं अब जिंदा नहीं हूँ। युंगी कहते हैं, क्या बोल रहे हो, आखिर क्या प्रॉब्लम है? त्यांग कहते हैं, युंगी मैं इस शादी को नहीं करना चाह रहा था, तुम तो जानते ही हो मुझे ये शादी मजबूरी में करना पड़ रहा है। युंगी कहते हैं, मजबूरी में शादी क्यों कर रहे हो, आखिर पूरी लाइफ की सवाल है। किसी को शादी करने के बाद तुम्हारी लाइफ बर्बाद हो जाएगा। तुम्हें अगर शादी नहीं करना है तो मत करो, जैसे कि मैंने अभी शादी के बारे में सोचा भी नहीं। त्यांग तुम शादी नहीं करना चाहते हो ना, तो भाग जाओ। त्यांग कहते हैं, क्या? युंगी कहते हैं, हाँ मैंने भी ऐसा ही किया था। मेरी शादी भी इसी तरह से ब्लैकमेल करके करवाना चाह रहे थे, लेकिन मैं किसी की बात को नहीं सुना। मैं अपने घर से भाग कर चला आया और इस कॉलेज में इंग्लिश टीचर बन के रह गया। सबके साथ अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहा हूँ। मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। हमेशा से ही मेरा सपना था कॉलेज की इंग्लिश टीचर बनना, और मैंने वो करके दिखाया, वो भी तुम्हारे वजह से। युंगी की बातों को सुनकर त्यांग कहते हैं, क्या तुम्हें लगता है मैं भी भाग कर जाऊँ यहाँ से, उसके बाद मैं क्या करूँगा? युंगी कहते हैं, तुम्हारा कोई सपना तो होगा ना? त्यांग कहते हैं, मेरा सपना तो यही है, मेरा कॉलेज और भी बड़ा बन जाएगा और बहुत सारे स्टूडेंट होंगे, सब लोग अच्छे से पढ़ाई करेंगे, सबके रिजल्ट्स बहुत ही अच्छा होगा। युंगी कहते हैं, मैं समझ गया, तुम्हें कॉलेज लेकर और भी आगे बढ़ना है और बहुत सारे काम करने हैं, लेकिन तुम शादी नहीं करना चाहते हो। आखिर शादी नहीं करना है तो तुम यहाँ पर बैठकर क्या कर रहे हो? सोचना बंद करो और भाग जाओ। त्यांग अब युंगी की तरफ देखकर कहते हैं, क्या तुम मजाक कर रहे हो क्या? ऐसी टाइम पर मजाक करना बंद करो क्योंकि मैं सीरियस हूँ। युंगी कहते हैं, मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ। त्यांग तुम अगर खुद से भाग नहीं सकते हो तो चलो मैं तुम्हें भागने में मदद करता हूँ। त्यांग कहते हैं, क्या?
तो मुझे यहाँ से भाग जाना चाहिए। उनकी कहते हैं हाँ तुम और क्या सोच रहे हो, जाओ भाग जाओ यहाँ से। Taehyung फिर भी सोच में पड़ जाता है, वो कुछ नहीं कर रहा था, यहाँ पर ही बैठे हुए थे और यहाँ पर जिमिन और जंगकुक मस्ती कर रहा था। जिमिन कहते हैं आज तो प्रोफेसर की शादी है, बहुत अच्छा हुआ, प्रोफेसर शादी करने के बाद अपनी वाइफ के साथ रोमांस करने वाले हैं। इसी के बारे में सोचकर मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। काश मेरी भी शादी हो जाते और मैं अपने पार्टनर के साथ थोड़ा सा रोमांटिक सा पल स्पेंड कर सकता। जंगकुक, क्या तुझे कभी ऐसा नहीं लगता है शादी करने के बाद अपने पार्टनर के साथ थोड़ा सा रोमांस करना कितना अच्छा होता? जंगकुक कहते हैं रोमांस करने के लिए शादी की क्या ज़रूरत है, मुझे नहीं लगता है शादी इतनी जल्दी करना चाहिए। मुझे लगता है अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहिए, जितना चाहो तुम डेट पर जाओ, कैंडल लाइट डिनर। उसके बाद जिमिन कहते हैं हाँ हाँ मैं समझ गया, तू तो ये सब कुछ बोलकर मुझे और भी ज़्यादा एक्साइटेड कर रहा है ये सब कुछ करने के लिए, लेकिन फ़िलहाल मेरे पास कोई नहीं है डेट पे जाने के लिए, क्या तू मेरे साथ डेट पर जाएगा क्या? जंगकुक कहते हैं नो वे, मुझे तेरे साथ डेट पर नहीं जाना है, ऐसे भी तेरी चिम्मी सी शक्ल देखकर मुझे मुस्कुराहट आ जाता है, मैं तुझे देखकर फनी सा फील करता हूँ। जिमिन यार सॉरी, मुझे इस तरह से कहना पड़ा, मैं तेरे साथ रोमांटिक सा फील नहीं करता हूँ, मैं तुझे कोई सपना नहीं दिखाना चाहता हूँ। जिमिन कहते हैं तुझे क्या लगा मैं ये सब कुछ सीरियसली कह रहा हूँ क्या? मुझे भी तो उस तरह से पसंद नहीं है, हम सिर्फ दोनों ही दोस्त ही हैं और कुछ नहीं, हमारे बीच में जो दोस्ती है वो हमेशा ऐसा ही रहे। तो क्या कहते हैं? देख मेरी इस बातों की वजह से तू मेरी दोस्ती को गलत मत समझना, ठीक है ना जंगकुक? जंगकुक कहते हैं नहीं यार मैं ऐसा कुछ नहीं समझूंगा, लेकिन हाँ तेरे दिल में अगर मुझे लेकर कुछ है तो उसको निकाल दे, क्योंकि मैं तेरे साथ कभी भी रिलेशनशिप में नहीं आने वाला हूँ। जिमिन कहते हैं हाँ मैं जानता हूँ, मुझे इतनी समझाने की ज़रूरत नहीं, मैं भी मजाक ही कर रहा था, तो उसको सीरियस क्यों ले रहे हैं, आखिर हम दोनों दोस्त हैं, मजाक तो कर सकते हैं ना। जंगकुक कहते हैं हाँ मैं समझ गया। इसके बाद ये दोनों दोबारा से मस्ती करने लगते हैं। जेहोप अपने कार लेकर जंगकुक के सामने से जा ही रहा था। वो जंगकुक को देखकर कहते हैं जंगकुक जिमिन तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हो, क्या तुम्हारे प्रोफेसर की शादी पर नहीं आ रहे हो क्या? जंगकुक कहते हैं ह्यूंग आप यहाँ पर, आपको देखकर अच्छा लगा, आप बहुत ही हैंडसम लग रहे हो। तो फिर जेहोप कहते हैं तुम भूल मत जाना, मैं तुम्हारे प्रोफेसर की कजिन ब्रदर हूँ, वो भी मैं Taehyung से बड़ा हूँ, तो तुम लोग मेरे साथ फ्लर्टिंग करने के बारे में सोचना भी बात। जंगकुक कहते हैं नो नो आप गलत सोच रहे हो, हमने तो आपकी ऐसे ही तारीफ कर दिया। जेहोप बोलते हैं मैं तो मज़ाक कर रहा था, जल्दी से आ जाना।
Taehyung भी तुम लोग का इंतज़ार कर रहा होगा। जैसे ही तुम सारे बच्चे आ जाओगे Taehyung की शादी शुरू कर देंगे। यहाँ पर Taehyung युंगी को कहते हैं, मैंने डिसाइड कर लिया है। युंगी कहते हैं क्या? उसके बाद Taehyung वो अपने मेंशन की तरफ जा रहा था। युंगी कहते हैं तू अंदर क्यों जा रहा है? Taehyung युंगी का कुछ नहीं कहते हैं। उसने अंदर आने के बाद Taehyung मेंशन के अंदर सब लोगों को देखने लगते हैं, आखिर उसकी शादी में कौन कौन से लोग आए होंगे। Taehyung देखते हैं सब लोग आ चुके हैं, लेकिन उसके क्लास में जो स्टूडेंट हैं वो लोग अभी तक नहीं आए। उनमें से जिमिन, जंगकुक और कुछ और बच्चे हैं जैसे कि यूनो, ये लोग मिसिंग हैं। उसके बाद Taehyung दोबारा से मेंशन से बाहर जाने ही वाले थे। Taehyung देखते हैं जंगकुक जिमिन के हैंड पकड़ के बहुत ही खुश लग रहे थे। वो मेंशन के अंदर आ रहे हैं Taehyung की शादी के लिए और उसकी हंसी को देखकर Taehyung की फेस थोड़ा सा सैड हो जाता है और Taehyung वो अंदर चले जाते हैं। वो शादी करने के बारे में सोच लिया। उसके बाद वो शादी के सूट पहन लेते हैं। जैसे ही वो सूट पहनकर वो वैन का इंतज़ार करता है कि वैन और वो हैंड पकड़ के स्टेज पर आएगा। Taehyung अब वैन की इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही वैन तैयार होने के बाद रूम में से बाहर निकलकर Taehyung के साथ स्टेज पर आने के टाइम हो चुके थे। Taehyung को घबराहट होने लगते हैं और वो इस शादी के माहौल को छोड़कर बाहर भाग जाते हैं। वो बाहर आकर बैठ जाते हैं। चारों तरफ कार ही कार था। यहाँ पर और भी बाकी रिलेटिव्स आ रहे थे। बाकी सब आकर Taehyung को कहते हैं तुम बाहर क्या कर रहे हो, आखिर तुम्हारी शादी है। Taehyung के एक अंकल Taehyung को अपने साथ लेकर जाने लगते हैं। Taehyung अपनी अंकल की हैंड छुड़ाकर जोर से भागने लगते हैं। उसके अंकल भी कार पर बैठ जाते हैं और Taehyung का पीछा करने लगते हैं, लेकिन Taehyung किसी और जगह पर छुप जाते हैं जहां वो उसके अंकल की नज़र नहीं जाते हैं। Taehyung वहाँ पर बैठकर सांसें ले रहा था। अपने सर नीचे करके वो नीचे की तरफ देख रहे थे। आखिर उसने क्या किया? वो सच में शादी से भाग आए, लेकिन क्यों? आखिर उसका मकसद क्या है? उसने किस वजह से ऐसा काम करने की हिम्मत की? उसने तो अपने दादाजी की कसम को भी तोड़ दिया और शादी के बारे में भी भूल गया। इतने सारे लोग आए हुए हैं, वो लोग क्या सोचेंगे? और वैन के बारे में भी नहीं सोचा। आखिर उस लड़की की क्या गलती है? वैन ने तो Taehyung से शादी करने का सपना देखा था, आखिर उसकी क्या गलती है? Taehyung को अगर शादी नहीं करना था तो फिर उसने वैन से शादी करने के बारे में सोचा क्यों? और ये सब कुछ तैयार क्यों हुआ? अब तो वैन स्टेज पर आने वाले हैं। जैसे ही देखते हैं कि Taehyung नहीं है, वैन को बहुत बुरा लगता है। वैन को अब स्टेज पर अकेला ही चलना पड़ता है। वो अब बहुत ही सैड लग रहा था। सब लोग वैन को Taehyung के बारे में पूछ रहा था, लेकिन वैन भी नहीं जानते हैं Taehyung कहाँ गया।
Taehyung ने तो अभी तक वहन को देखा भी नहीं, लेकिन वहन ने त्याग को बहुत बार देखा है। उसको देखने के बाद ही तो शादी के लिए त्याग की दादाजी को पटा लिया था। आखिर उसको ऐश की ज़िंदगी चाहिए था और उसके साथ शादी करने के बाद शो ऑफ भी करना था। त्याग ये सब कुछ नहीं जानता है, फिर भी उसने शादी से भाग आया। वो अब शादी से भागने के बाद वहन के बारे में सोचकर उसकी आंखों से आंसू आ जाते हैं। उसने क्या कर दिया, शादी से भाग आए, अब वहन के साथ क्या होगा, वो कैसे सबका सामना कर पाएगा? क्योंकि त्याग की ग्रैंडफादर ने कहा था वहन बहुत ही सिंपल लड़की है, उसको दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता, वो लोगों के सामने बात नहीं कर सकते, इतना शाई है। लेकिन यहाँ पर वहन तो सबके सामने बहुत ही कॉन्फिडेंसली झूठ बोल रहा था और वो बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े फेंक रहे थे, जिसको सुनकर सब लोग बहुत ही खुश हो रहे थे और कहते हैं क्या त्याग तुम्हारे लिए गोल्ड के ताज लाने के लिए गए हैं, इसका मतलब वहन तुमसे तो त्याग बहुत प्यार करता है। त्याग अब जल्दी आ जाए, हम देखना चाहते हैं कि वो तुम्हारे लिए और क्या लेकर आते हैं। यही सब कुछ बातें वहन बोल रहा था ताकि त्याग की दादाजी ये सब कुछ सुनकर वहन के लिए ये सब कुछ ऑर्डर करके मंगवा ले, ताकि सब लोग के सामने उन लोग के सर नीचे ना झुक जाए। वहन ने बहुत ही अच्छा चल चाला है। तो फिर त्याग के दादाजी भी ऐसा ही कर रहा था। जो भी वहन अपने मुंह से निकल रहे थे वो ही उसके दादाजी ऑर्डर कर रहे थे। और यहाँ पर त्याग वहन के लिए परेशान हो रहे थे, आखिर उसकी क्या गलती है, यही सोचकर रो रहा था। त्याग के अंकल उसकी ग्रैंडफादर, ग्रैंड मदर और उसकी पेरेंट्स को आकर बोल देते हैं कि त्याग शादी से भाग गया। उन्होंने उसको पकड़ने की कोशिश भी किया है लेकिन नहीं पकड़ पाए। तो फिर सब लोग को ये बात पता नहीं है, लेकिन जंगकुक इस बात को सुन लेते हैं। वो त्याग को ढूंढने के लिए बाहर निकल जाते हैं और कहते हैं आज तो प्रोफेसर की शादी है, प्रोफेसर ने ऐसा कैसे कर दिया, अब क्या होने वाला है, प्रोफेसर की बदनामी हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है, मैं जाकर प्रोफेसर को ढूंढ कर लेकर आता हूँ। जिमिन कहते हैं मैं भी चलता हूँ। जिमिन और जंगकुक बाहर निकल कर आ जाते हैं। जिमिन एक तरफ ढूंढने के लिए जाते हैं और जंगकुक दूसरी तरफ, लेकिन जंगकुक को त्याग मिल जाता है। यहाँ पर त्याग को इस तरह से बैठा हुआ देखकर जंगकुक त्याग के पास आकर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं प्रोफेसर आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, क्या आपने मुझे पहचाना नहीं, मैं आपका स्टूडेंट हूँ। आपको याद है जब मैं कॉलेज में इंटर किया था, मैं आपके साथ टकरा गया था और आपके हाथों से सारे बुक्स को नीचे गिरा दिया था, आपसे माफ़ी भी मांगा था, लेकिन आपने मुझे बिना कुछ बोले ही चला गया था। त्याग जंगकुक को देखते ही रह जाते हैं, वो कुछ नहीं कहते हैं, वो नीचे की तरफ करके फिर से सोच में पड़ जाते हैं। जंगकुक त्याग को कहते हैं क्या आप मुझे इग्नोर कर रहे हो, प्रोफेसर, आपने मुझे पहचाना नहीं है क्या? आज तो आपकी शादी है ना, आप बाहर क्यों आ गए? प्रोफेसर, मुझसे बात कीजिए, मुझे इस तरह से इग्नोर मत कीजिए, मेरे क्वेश्चन का आंसर कीजिए। उस दिन भी आपने मुझे इस तरह से छोड़कर चला गया था, आखिर आपको प्रॉब्लम क्या है? आपने आपकी ही शादी से क्यों भाग आए? वैन जैसे लड़की के साथ आपने शादी क्यों नहीं किया? वो तो बहुत ही अच्छी लड़की है, कितना प्रिटी गर्ल है। त्यांग फिर भी कुछ नहीं कहते हैं। जंगकुक त्यांग को कहते हैं, क्या आप शादी नहीं करना चाहते हो? वो ही सिर्फ एक के बाद एक क्वेश्चन किए जा रहे थे। त्यांग उसको कोई भी आंसर नहीं कर रहा था। आखिर जंगकुक को गुस्सा आने लगते हैं, लेकिन वो गुस्सा नहीं कर सकते क्योंकि ये तो उसका प्रोफेसर है। त्यांग को कहते हैं, प्रोफेसर आखिर प्रॉब्लम क्या है? क्या आप मेरे साथ शेयर करना चाहोगे? मैं आपकी मदद कर सकता हूँ अगर आप चाहते हो तो। लेकिन त्यांग जंगकुक को कुछ नहीं कहते हैं। उसको कहते हैं, तुम यहाँ से चले जाओ, मैं तुमसे अभी बात नहीं करना चाहता हूँ। जंगकुक कहते हैं, मेरा नाम जियोन जंगकुक है, क्या आप मेरे नाम को भूल चुके हो? मेरे नाम तो आपको याद होंगे ही ना। त्यांग जंगकुक को कुछ नहीं कहते हैं। जंगकुक कहते हैं, आप मुझे इस तरह से इग्नोर मत करो, मुझे इग्नोर पसंद नहीं है। प्लीज़ प्रोफेसर मुझसे बात करो, आखिर आप वैन के साथ शादी करना चाहते हो या नहीं? आप वहाँ से भाग क्यों आए? आखिर प्रॉब्लम क्या है? जंगकुक को त्यांग देखे जा रहा था। उसके बाद जंगकुक भी त्यांग को ही देखे जा रहे थे। सो गाइस, इस पार्ट को यहाँ पर ख़त्म कर रहे हो। आप लोग को ये फैन फिक्शन कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। क्या आप लोग एक्साइटेड हो या फिर आप लोग को पसंद नहीं है? जो भी है मुझे कमेंट करके बताओ। अगर पसंद आ रहे हैं तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना और सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching the video. Bye bye.